नमस्कार भक्तों, जय माता दी। भक्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Asaan Upay पर। भक्तों, आज मैं आपके लिए जो ये Asaan Upay लेकर आए, जो vashikaran totka लेकर आए भक्तों, ये उपाय आप कहीं भी बैठे किसी भी समय कर सकते हैं। उस इंसान के लिए जिस इंसान को आप पाना चाहते हैं, जिस इंसान को आप सच्चा प्यार करते हैं, जिसको अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हैं, उसके बिना आपका मन नहीं लगता, आप उस इंसान से अगर सच्चा प्यार करते हैं तो भक्तों ये उपाय उस इंसान पे एक बार कर दीजिए भक्तों, वो इंसान पूरी ज़िंदगी भर के लिए आपके वश में रहेगा, आपका कहना मानेगा, आपसे शादी करने को तक राज़ी हो जाएगा और आपके प्यार में रहेगा। और जैसा कि आप उसको कहेंगे भक्तों, वो वैसा ही करेगा पूरी ज़िंदगी भर के लिए आपको। तो भक्तों ये जो उपाय है, इस उपाय को आप किसी भी दिन किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन भक्तों ये जो उपाय है आपको बिल्कुल अकेले में बैठ के करना है। इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपके आसपास कोई घूमता फिरता ना हो। हो सके तो फिर आप ऐसा कीजिए भक्तों, शाम के समय घर पे आपके समय कोई, मतलब जिस समय घर पे कोई ना हो तो भक्तों आप ये उपाय उस समय कर दीजिए, भले वो शाम का समय हो या सुबह का समय हो, तो भक्तों ये आप कर दीजिए, ठीक है। और इस चीज़ का ध्यान खास रखना है कि आपके आसपास कोई आपको तंग करने वाला ना हो, मतलब आपको किसी की भी आवाज़ ना सुने, ना आपकी आवाज़ किसी को सुने। तो भक्तों ये एक कागज़ लेना है आपने आधा, ठीक है, इस तरह का कोई कागज़ ले लीजिए या कोई खाली सफ़ेद कागज़ ले लीजिए भक्तों, ठीक है। जो कागज़ मिल जाए वो ही ले लीजिए, ऐसा नहीं है कि स्पेशल ढूंढने जाए, सफ़ेद मिला तो ठीक है, नहीं तो ये ढूंढने जाए, तो ऐसा कोई बात नहीं है भक्तों। जो कागज़ आपके हाथ में है वही कागज़ से कर लीजिए। और एक हरे रंग का मार्कर ले लीजिए भक्तों, एक हरे रंग का पेन ले लीजिए, ठीक है, जिससे ये vashikaran करेंगे। तो भक्तों आपने पहले क्या करना है, कागज़ पर ये जो उपाय है ये कैसे करना है, पहले भक्तों आपने क्या करना है, कागज़ पर मैं आपको दिखाता हूँ भक्तों। पहले आपने इस तरह से कागज़ के ऊपर स्वास्तिक का जो है ना, मैं बात बता देता हूँ आपको, पहले स्वास्तिक का जो है निशान बनाना है, ठीक है भक्तों, इस तरह से इधर भी और इधर भी, दोनों तरफ आपने जो है ना स्वास्तिक का जो है निशान बनाना है, देख रहे हो इस तरह से भक्तों। और उसके बाद जिस इंसान को आप वश में करना चाहते हैं उसका यहाँ पर नाम लिख दीजिए, बड़ा बड़ा नाम लिख दीजिए। मान लीजिए इस औरत को आप वश में कर रहे हैं, उस औरत का नाम नीलम है, तो भक्तों आपने उस औरत का नाम यहाँ पर लिख देना है यूँ इस तरह से, ठीक है भक्तों, ये आपने कर देना है। और उसके बाद भक्तों आपने यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर फिर स्वास्तिक का जो है निशान बनाना है आपने यहाँ नीचे, ठीक है, इस तरह से चारों कोनों पर आपने स्वास्तिक बनाना है भक्तों। और उसके बाद यहाँ पर लिखना है ओम, ठीक है भक्तों। उसके बाद जो वो इंसान को आप वश में कर रहे हैं, ठीक है भक्तों, जिस इंसान को आप वश में कर रहे हैं उसका नाम यूँ बीच में रहना चाहिए ऊपर, ठीक है भक्तों, उसका नाम यहाँ पर बीच में रहना चाहिए इस तरह से। उसके बाद यहाँ करना है आपने वश करू, ये आपने इस तरह से लिखना है, ठीक है। फिर लास्ट में लिखना है यहाँ पर स्वाहा, इस तरह से लिख दीजिए, ठीक है भक्तों। और उसके बाद आपने क्या करना है, नीलम है ना जो भक्त, जिस औरत नीलम है, तो नीलम के आगे एक प्लस का साइन दे दीजिए। और आपको क्या करना है, वहाँ पर वहाँ पर आप उसकी उम्र लिख दीजिए। मान लीजिए उसकी उम्र चौबीस साल की है तो उसकी उम्र चौबीस साल की लिख दीजिए, ठीक है भक्तों। ये इतना कुछ करने के बाद फिर आपने यहाँ पे नीचे अपना नाम लिखना है, ठीक है। पहले जैसा जैसा मैंने बताया वैसा वैसा ही लिखना है, लाइन के हिसाब से, पहले नाम फिर ये, ठीक है भक्तों। और स्वास्तिक पहले बनाने हैं, नाम आपने अपना पहले नहीं लिखना, नाम आपने बाद में लिखना है जब ये सब हो जाए, ठीक है। फिर मान लीजिए आपका नाम अगर राजू है, ठीक है भक्तों, तो आपने यहाँ पर अपना नाम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है, राजू लिख देना है और राजू के प्लस का साइन देकर वहाँ पर आपने अपनी उम्र लिख देनी है। मान लीजिए आपकी उम्र छब्बीस साल है तो आप यहाँ पर छब्बीस साल की उम्र जो है लिख दीजिए, ठीक है भक्तों। ये इतना करने के बाद ये देख लीजिए जैसे कि लिखा हुआ है इस तरह से लिख दीजिए। उसके बाद भक्तों आप इसको कागज़ को जो है फोल्ड कर लीजिए, ठीक है भक्तों, फोल्ड कर लीजिए। और अगर उस इंसान की तस्वीर है, उस इंसान की तस्वीर है तो आपने क्या करना है, इस कागज़ के साथ एक तस्वीर भी रख दीजिए बीच में। अगर तस्वीर नहीं है तो भक्तों आपने क्या करना है, फिर आपने उस इंसान की कोई ऐसी चीज़ लेनी है, उस इंसान की कोई ऐसी चीज़ होनी चाहिए, या तो आप उसकी फ़ोटो निकलवा लीजिए या आपके पास उसका कोई रुमाल हो या उसका कोई कपड़ा हो, ऐसा कुछ ले लीजिए, या आपके फ़ोन में उसका फ़ोटो, ठीक है भक्तों, या उसके फ़ोन में फ़ोटो, तो फ़ोन में उसका फ़ोटो निकाल कर फ़ोटो के ऊपर से सात बार घुमा दीजिए, वही मंत्र का जाप करते हुए जो आपने अंदर लिखा है, ठीक है। वो करने के बाद आपको अपने तकिए के नीचे रात को रख के सोना है। और उसके बाद भक्तों आपने क्या करना है, सुबह इस कागज़ को उठाकर इस कागज़ को बिल्कुल छोटा फोल्ड कर दीजिए, मतलब फोल्ड कर करके इतना छोटा कर लीजिए ताकि ये जो एक हरे रंग के कपड़े में आ जाए, ठीक है भक्तों। हरे रंग के कपड़े में आकर इसका जो तावीज़ है वो बना लीजिए और इसका जो तावीज़ है वो अपने भक्तों अपने गले में डाल लेना है। अपने गले में सिर्फ तीन दिन के लिए डालना है और तीन दिन तक आप इसको अपने गले में डालेंगे तो भक्तों वो इंसान जो है खुद चलकर आपके वश में हो जाएगा और खुद चलकर आपसे प्यार की बातें करेगा। भले वो इंसान पहले कितना ही गुस्से में बात करता था, लेकिन अब वो इंसान पूरी तरह से आपके जो प्यार में पागल हो जाएगा। आपका कहना मानेगा भक्तों, जैसा कि आप उस इंसान को कहेंगे, जैसा उस व्यक्ति को आप कहेंगे, तो भक्तों वो इंसान जो है आपके लिए वैसा ही व्यवहार करेगा। आपकी भले ही उससे कितने समय से बात नहीं हुई, लेकिन ये उपाय एक बार ही उस इंसान पे हो गया तो भक्तों वो इंसान पूरी ज़िंदगी भर के लिए आपका बन के रहेगा। तो भक्तों यही था उपाय। उम्मीद करता हूँ भक्तों ये उपाय जो आपको समझ आया हो। अगर उपाय नहीं समझ आया तो भक्तों एक बार वीडियो को वापस देख लीजिए, लेकिन बिना समझे उपाय सिद्ध ना करें। तो भक्तों वीडियो को दोबारा देख लीजिए, जिसको समझने है और सिद्ध करिए तभी जब समझ आए। तो भक्तों जय माँ काली।